स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Saurav Classes. आज मैं M.A Sem-1 के सब्जेक्ट कोड Cc-1 से एक काफ़ी महत्वपूर्ण विषय सुमेरियन के धार्मिक विश्वास का संक्षिप्त वर्णन इस विषय को लेकर उपस्थित हुआ। तो चलिए शुरू करते हैं। सुमेरियनों के धार्मिक विश्वासों की जानकारी विभिन्न स्रोतों से होती है। इस धर्म के केंद्र स्थल विभिन्न मंदिर थे। इन मंदिरों के अवशेषों से ही सुमेरियनों के धार्मिक विश्वास पर प्रकाश पड़ता है। इस धर्म की कुछ महत्वपूर्ण विशेषताएं हैं जो निम्नलिखित हैं। पहला, बहुदेववादी। सुमेरवासी बहुदेववादी थे। कुछ इतिहासकारों का मानना है कि सुमेरियन प्रारंभ में एकेश्वरवादी थे, किंतु कालांतर में अनेक देवताओं की उपासना करने लगे। प्रारंभ में आकाश देव अन को प्रमुख देवता माना जाता था, जिसका प्रमुख मंदिर एरेक में स्थित था। 3000 ईसा पूर्व तक अन देवता को प्रमुखता प्रदान की जाती रही। धीरे-धीरे अन्य देवताओं को भी प्रमुखता प्रदान किया जाने लगा, जैसे वायु एवं वर्षा का देवता एना एनलिल, प्रकाश का देवता समश, चंद्र देवता इसिन, समस्त सृष्टि का पिता अपसु, सबकी माता तीमत, स्वर्ग का राजा अनु, मृत्युलोक का राजा एनोमिल, समुद्र का राजा इरिया आदि। इन समस्त देवताओं के ऊपर एक देवता या जिसे सुमेरियन एक देवता था जिसे सुमेरियन इल नाम से पुकारते थे। सुमेर से प्राप्त एक त्रिमूर्ति में सन अर्थात सूर्य, सिन अर्थात चंद्रमा और वृत अर्थात वायु को समृद्ध रूप में दर्शाया गया है। दूसरा है देवियों पर विश्वास। विभिन्न देवताओं की उपासना के साथ-साथ सुमेरवासी इन देवताओं की पत्नियों की भी देवी के रूप में आराधना करते थे। उनका विश्वास था कि प्रत्येक देवता की पत्नी छाया सदृश उनके साथ रहती है। अनु की पत्नी अनुता थी, एनलिल की पत्नी अनंता, इरिया की पत्नी का नाम देवकीना, मार्दुक की पत्नी का नाम सिनु बनित था इत्यादि। सुमेरवासियों की मान्यता थी कि पृथ्वी देवी देव संसद में अन एवं एनलिल के साथ बैठती हैं। तीसरा, देवताओं का मानवीकरण। सुमेरियनों का यह विश्वास था कि देवता मानवीय गुणों से युक्त हैं। देवताओं का आचार विचार एवं व्यवहार मनुष्यों के समान है। देवता भी मानवीय दुर्बलताओं के शिकार हैं। इन देवताओं का निवास एक पर्वत माना गया था। सुमेरियनों की दृष्टि से मनुष्य एवं देवता में प्रमुख अंतर यह था कि देवता अमर थे और मनुष्य नश्वर। इसके अतिरिक्त देवता मनुष्यों से अधिक बलवान थे। सुमेरियन के अनुसार मनुष्य अधिक से अधिक नगरों का निर्माण कर सकते थे तथा देवता सृष्टि के निर्माता थे। चौथा, ग्रहों पर विश्वास। सुमेरियन देवी देवताओं के अतिरिक्त पाँच ग्रहों पर भी विश्वास करते थे। ये थे निमिब यानी शनि, नाबू अर्थात बुध, नरगल अर्थात मंगल, मार्दुक अर्थात बृहस्पति, इश, इश्तर अर्थात शुक्र आदि। पांचवा, दानवों की कल्पना। सुमेरियन दानवों के अस्तित्व में भी विश्वास करते थे तथा इनका मानना था कि ये दानवीय शक्तियाँ मनुष्य को बुरे मार्ग पर ले जाती हैं। उनकी यह भी धारणा थी कि दानवों की शक्ति देवताओं से कम होती है। छठा, बलि प्रथा। सुमेर में बलि की प्रथा भी प्रचलित थी। देवताओं को प्रसन्न करने के लिए एवं मानव कल्याणार्थ बलि दी जाती थी। सर्वाधिक बलि वृष्टि के देवता को चढ़ाई जाती थी। सातवां, कर्मकांड। सुमेरियन के धर्म में कर्मकांड की प्रधानता थी। उनके मतानुसार धार्मिक अनुष्ठानों को करके बुरा व्यक्ति भी अच्छा बन सकता है। इस धर्म में ईश्वर प्राप्ति विषयक कल्पनाओं के लिए कोई स्थान नहीं था। सुमेरियन नगरों के उत्खनन में प्राप्त पात्रों एवं रिलीफ चित्रों से ज्ञात होता है कि ये लोग मंदिरों में दूध, मक्खन, रोटी, घी एवं मदिरा चढ़ाते थे। पुजारी उनकी ओर से पूजा करके देवता को भोग लगाता था। इस प्रकार देवताओं के समक्ष भेंट अर्पित करके सुमेरियन अधिक कृषि उत्पादन, पर्याप्त सिंचाई जल एवं बाढ़ से मुक्ति के लिए प्रार्थना करते थे। आठवां है पाप पुण्य। सुमेरियनों का विश्वास था कि मनुष्य को अपने कर्मों का फल इसी जन्म में प्राप्त होता है। देवताओं की पूजा के अभाव में मानव कल्याण संभव नहीं है। सुमेरियनों ने आठ प्रकार के पाप बताए गए हैं। ईश्वर के प्रति श्रद्धा न रखना, झूठ बोलना, पड़ोसियों को धोखा देना, आपसी फूट फैलाना, व्यभिचार करना, पड़ोसियों से दुर्व्यवहार करना, लड़ाई करना, व्यापार में बेईमानी आदि करना, पाप से मुक्ति के लिए देवताओं की उपासना करना एकमात्र साधन है। नवा, परलोक विषयक कल्पना। सुमेरियनों का विश्वास था कि कुर अथवा पाताल पृथ्वी के नीचे स्थित एक ऐसा अंधकारमय स्थान है जहाँ अच्छी और बुरी सभी आत्माएँ रहती थीं तथा इसमें प्रवेश हेतु मृत्यु की नदी बैतरणी को पार करना होता था। इरेस्कीगल तथा नेरगल पाताल लोक का पर शासन करते थे। गिलगामेश वहां का न्यायाधीश थे। इस संबंध में एक आख्यान प्राप्त हुआ है जिसमें बताया गया है कि स्वर्ग की रानी इन्ना को एक बार पाताल पर अधिकार करने की इच्छा हुई, लेकिन वह पाताल जाकर वापस लौट नहीं पाई, वरन मृत्यु को प्राप्त हो गई। तत्पश्चात एनकी की सहायता से उसे इस आधार पर पुनर्जन्म मिला पुनर्जीवन मिला कि वह अपने स्थान पर किसी अन्य देवता को पाताल लोक भेज देगी। इन्ना ने वापस आकर अपने पति को मारकर पाताल भेज दिया। प्रथम बार किसी प्राणी के पाताल से लौटने का वर्णन है। यही कारण है कि इस आख्यान का अत्यधिक महत्व है। दसवां है मृतक संस्कार। सुमेरियन धर्म में मृतक संस्कार को पर्याप्त महत्व प्राप्त था। प्राय मृतकों को मकान के प्रांगण अथवा कमरे में दफना दिया जाता था। नगर के बाहर भी समाधियां देखने को मिली हैं। समाधियों के साथ दैनिक उपयोग की सामग्री भी प्राप्त हुई है। ग्यारहवा है देवालय एवं पुरोहित। सुमेरियनों के प्रत्येक नगर में एक बहुत बड़ा देवालय होता था, जिसे जिगुरत कहा जाता था। यह मंदिर अथवा देवालय अत्यंत विशाल होते थे तथा धन धान्य से परिपूर्ण होते थे। इन मंदिरों में एक मुख्य पुरोहित होता था। सब कुछ कुछ अन्य पुरोहित भी होते थे, यथा गाने वाले, जादू जानने वाले, भविष्यवाणी करने वाले। इन पुरोहितों का समाज में बहुत गहरा प्रभाव था। इस प्रकार उपरोक्त अध्ययनों से यह स्पष्ट होता है कि सुमेरियन द्वारा स्थापित धर्म का एकमात्र उद्देश्य सांसारिक सुखों की प्राप्ति थी। वे धार्मिक क्रियाकलापों का आयोजन पारलौकिक जीवन के लिए नहीं, बल्कि पृथ्वी पर शारीरिक लाभ हेतु करते थे। तो आज के लिए बस इतना ही।